दोपहर दो बजे के लगभग बालक बैठा था, तो कुछ दो बदमाश आए तो सामान दिखाने को बोले। सामान दिखा रहा, दिखाते दिखाते कुछ इधर उधर देखते देखते वो लोग अंगूठी, मंगलसूत्र और कान के सामान लेके चले गए। लगभग चालीस पचास ग्राम सोना लग रहा होगा।
क्या कीमत रही होगी कुछ?
कीमत लगभग तीन तीन लाख के लगभग, तीन साढ़े तीन लाख तक रही होगी।
कितनी की संख्या में लोग थे?
हैं?
लोग कितनी की संख्या में लोग थे?
दो लोग थे।
सी सी टी वी में
हाँ, सी सी टी वी फुटेज है।
क्या नाम आपका?
मनीष कुमार सोनी।
पुलिस वगैरह आई कि अभी नहीं आई?
हाँ, आई थी ना, अभी आई, सब लोग आए थे।
पहचान हुई क्या, काहे से थे वो लोग?
हैं?
काहे से थे वो लोग, पहचान वहचान कुछ हुई उस?
अब ये पता नहीं, बालक बैठा था, पैदल ही आए थे शायद।
कितनी कीमत के सोने के क्या क्या ले गए हैं?
अब तीन साढ़े तीन लाख के लगभग ले गए हैं।
क्या क्या गहने में क्या क्या ले गए हैं?
मंगलसूत्र है, अंगूठी है, कान के टॉप्स हैं।
आप दुकान में नहीं थे जब घटना हुई?
नहीं, मैं गांव चला गया था।
आपके बालक थे।
हम्म।
ये मनीष सोनी की एक ज्वेलरी की दुकान है ढेकहा पर, और वो आज जो है खाना खाने अपने घर गए थे। उनका गांव नौबस्ता के पास मध्यपुर में है। उनने अपनी ज्वेलरी शॉप में एक छोटे बेटे को बैठाया था जो कक्षा दस में पढ़ता है, ऋषभ। वो दुकान में बैठे हुए थे। उसी समय दो कस्टमर आए उनके पास, लड़के, और उनने अंगूठी देखने के लिए, लेडीज़ अंगूठी देखने के लिए बात की। बच्चे ने जो है उसको पूरा जो ये <clears throat> box रहता है अंगूठियों का, वो खोल के दिखाया। करीब वो पंद्रह बीस मिनट उस बच्चे को बातों में लगाए रहे और बातों में लगाने के बाद उनने कहा कि ये अंगूठी इकट्ठी करके रख दो सभी और इसको एक पन्नी में डाल दो, और आपके पिताजी कब आएंगे? तो बोले थोड़ी देर बाद आएंगे। तो उसने कहा कि ये उस समय हम इनको ले जाएंगे, आप इसको रख दो डब्बे में। उसी डब्बे में उनने भर के रख दिया। जब लड़के ने उसको अपने अलमारी में जमा दिया तो उन लोगों ने फिर उसको वापस उस डब्बे को देखने के लिए मांगा और उसमें से अंगूठी वाला वो ने धीरे से निकाल करके और बच्चे को नज़र बचा करके वो डब्बा दे दिया। बच्चे ने भी उस डब्बे को रख दिया और जो दो अनजान व्यक्ति थे उनने ये कहा कि हम कुछ देर में फिर आते हैं, पाँच दस मिनट में, और इसको ले जाएंगे, और ऐसा कह के चले गए। बच्चे ने ये नहीं समझ पाया कि उस डब्बे से उस अंगूठी के सामान और जो दूसरे ये मंगलसूत्र के लॉकेट थे वो नहीं है। और उसने थोड़ी देर बाद देखा कि अभी तक ये लोग नहीं आए हैं तो उसको फिर जमा दें। तो वो जो पन्नी में रखी हुई अंगूठियाँ थीं और जो टफ्स थे वो गायब थे। इन लोगों ने, वो दो अनजान व्यक्तियों ने उसको मूर्ख बना करके और बातों में लगा करके और वो ले गए। करीब ग्यारह नग अंगूठी जिनकी लगभग दो से ढाई ग्राम वजन थी और ऐसे ही इसी आकार के मंगलसूत्र के दो ला चार लॉकेट और दो चार उनके वो थे जिसको वो लोग चुरा कर ले गए हैं। सूचना काफ़ी देर बाद मिली। जब उनके पिताजी आए तब बच्चे ने उनको बताया। करीब ढाई घंटे दो ढाई घंटे बाद जो है पुलिस को सूचना मिली। पुलिस मौके पे पहुंची और सी सी टी वी फुटेज वगैरह देखा है। आगे भी टीम बना करके वो कार्रवाई की के लिए रवाना है। शीघ्र ही हम उसे चिन्हित करके पकड़ लेंगे।
सर लगभग कितने का सामान रहा होगा?
अब मैंने आपको वजन बता दिया उसकी, अब अनुमानित कीमत।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई video की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये video Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।